नमस्कार दोस्तों, आयकर संबंधी अपनी चर्चा की श्रृंखला में आज का टॉपिक लेकर के आया हूं how to prepare balance sheet and profit and loss account for ITR filing. तो सबसे पहले सर आपके सामने कवरेज रखता हूं, आज की वीडियो में क्या-क्या कवरेज है। Which ITR form requires balance sheet and profit and loss account, why balance sheet and profit and loss account should be prepared, how to prepare profit and loss account, how to prepare balance sheet and such other points which are useful to you from the point of view of income tax law. ये बिंदु आज आपके सामने कवर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों प्रश्न है, which ITR form requires balance sheet and profit and loss account. अगर मैं सरल रूप में बोलूं सर तो ITR 3, ITR 5, ITR 6, ITR 7, ये चार फॉर्म्स हैं सर जो एज एन असेसी आपसे balance sheet and profit and loss account मानते हैं। लेकिन इनमें से केवल एक ही आईटीआर फॉर्म है ITR 3 जो एज एन असेसी आपसे आपकी balance sheet and profit and loss account individual के रूप में मांगता है। तो मेरा आज का जो डिस्कशन है सर वो इंडिविजुअल द्वारा दी जाने वाली profit and loss account balance sheet से संबंधित है। A very important question, why balance sheet and profit and loss account should be prepared. तो बेसिकली सर आप ये बात समझ करके चलें कि यदि आप बिजनेसमैन हैं और जो प्रिजम्पटिव इनकम के टैक्सेशन में नहीं जा रहे, यानी जो एक्चुअल बेसिस पर अपनी इनकम ऑफर कर रहे हैं, चाहे वो शेयर मार्केट के ट्रांजैक्शंस की इनकम हो, चाहे किसी प्रकार के कमीशन बिजनेस की इनकम हो, चाहे किसी प्रकार के अन्य बिजनेस की इनकम हो जो providing of service, sales, trading related भी हो सकता है, तो आपको अपनी आईटीआर के साथ सर आपका profit and loss account balance sheet भी देना होगा। अब पर्पस क्या है, ये profit and loss account balance sheet सरकार क्यों मांग रही है? कि सरकार ये देखना चाहती है कि सबसे पहले आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से सरकार को ये पता चलेगा सर कि आपने अपनी इनकम कैसे डिराइव करी, यानी आपकी रेवेन्यू कहां से आती है, आपके खर्चे कहां से होते हैं। और बैलेंस शीट का पर्पस सरकार का ये जानना होता है सर कि आप व्यापार करने के लिए पूंजी कहां से लेकर के आए और आपने कौन-कौन सी इस वर्ष में संपत्तियां बनाई, और जो संपत्ति आप बना रहे हैं क्या वो संपत्ति आपके इनकम के प्रपोर्शन में है या नहीं है। तो ये एक बेसिक पर्पज है सर जिसके पॉइंट ऑफ व्यू भारत सरकार आपसे आपकी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट की जानकारी लेना चाहती है। How to prepare profit and loss account. तो दोस्तों ये बात बड़ी पक्की है कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो, बैलेंस शीट हो, एज एन असेसी हमेशा आपको अपने कंसल्टेंट, चाहे चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, सीएमए हो, टैक्स कंसल्टेंट हो, कंपनी सेक्रेटरी हो, उनकी हेल्प लेकर के सर तैयार करना है। लेकिन एज एन असेसी आपके पास में यह भी क्लैरिटी होनी चाहिए सर कि मैं अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अगर खुद बनाना चाहूं तो एक मोटा मोटी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे तैयार करूं। तो मैंने वो एक प्रॉफिट एंड लॉस का प्रारूप आपके सामने रखा है सर। अगर आपकी बुक्स टैली में या किसी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में मेंटेन होती है तो बहुत अच्छा है, वहां आपका अकाउंटेंट भी आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट निकाल के देगा। लेकिन एज एन इंडिविजुअल आपको पता होना चाहिए कि हाँ साहब मेरी इस साल ये सेल्स हुई, ये मेरा क्लोजिंग स्टॉक है, यानी जो माल मेरा बचा हुआ है as on thirty first of March, और मैंने अगर कोई सर्विसेज प्रोवाइड करी है तो उससे मुझे क्या इनकम है। इस साल मेरा शुरू में ओपनिंग स्टॉक क्या था, मैंने माल क्या क्या परचेस किया, मेरे डायरेक्ट एक्सपेंसेस जैसे माल खरीदने का भाड़ा हो गया, कोई लेबर के एक्सपेंसेस हो गए, कोई बिजली के एक्सपेंसेस प्रोडक्शन से रिलेटेड हो गए, आपके कुछ इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हो सकते हैं जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ की सैलरी हो गई, स्टेशनरी के खर्चे हो गए, प्रिंटिंग के खर्चे हो गए, ऑफिस मैनेजमेंट के खर्चे हो गए। साथ ही आपने जो एसेट्स खरीदी हैं सर व्यापार में उनका डेप्रिसिएशन क्या है, और अल्टीमेटली सर आपका नेट प्रॉफिट या नेगेटिव फिगर है तो नेट लॉस निकल करके आएगा। तो ये एक profit and loss account sir आपके लिए एज एन असेसी समझना जरूरी है सर कि मैं अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट किस प्रकार से ड्रॉ कर सकता हूं। अब जैसे मैंने प्रश्न आपके सामने रखा sir profit and loss account का, उसी तरीके का प्रश्न है how to prepare a balance sheet. मैं फिर कहूंगा सर आपका कंसल्टेंट आपके लिए यहां पर निश्चित रूप से योगदान करता होगा, लेकिन बैलेंस शीट बनाने के लिए आपको ये समझ में आना चाहिए कि आपके पास में दो डिटेल मुख्य होंगी, एसेट्स और लाइबिलिटीज। एसेट्स में आपकी फिक्स एसेट यानी बिजनेस से related movable immovable properties, investment, loans and advances, आपके व्यापारिक डेटर्स यानी जिनसे आप पैसा मांगते हैं, आपका at the end of the financial year जो स्टॉक इन ट्रेड है, आपके हाथ में कैश इन हैंड कितना है, कैश एट बैंक कितना है, आपकी रिजल्टिंगली आउटस्टैंडिंग लोन कितने हैं, आपने कितना मार्केट में पैसा क्रेडिटर्स को देना है माल या सर्विसेज के पेटे, आपके आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितने हैं और फाइनली आपकी कैपिटल कितनी व्यापार में लगी है। ये एक प्रारूप सर आपके सामने मैंने रखा है ताकि आप किसी सीए द्वारा भरी जाने वाली जानकारी को भी समझ सके कि अच्छा साहब मेरी बैलेंस शीट, मेरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इस प्रकार से तैयार किया गया है। अब कुछ और पॉइंट सर जो मैं आपकी जानकारी में लाना चाहूंगा। Is it mandatory to include other income in profit and loss account? मुझसे बहुत सारे लोग ये चीज पूछते हैं सर कि भाटिया जी जब हमारी बैलेंस शीट बनती है, हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है, तो उसमें हमें सारी इनकम दिखानी है या केवल बिजनेस की इनकम दिखानी है? तो जैसा मैंने शुरू में आपके सामने बात रखा सर कि जो बिजनेसमैन है सर उसको अपनी आईटीआर में बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिखाना है। तो मेरा बड़ा स्पष्ट मानना है सर कि आपको केवल बिजनेस की बैलेंस शीट और बिजनेस का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बताना है, जब तक कि वो आपसे पर्सनल एसेट की डिटेल ना मांग ले। जैसे 50 लाख या उससे ऊपर की जिस भी व्यक्ति की टोटल इनकम है उसको तो सर अपनी सारी एसेट्स बतानी है, सारी लायबिलिटी बतानी है। लेकिन जिनका 50 लाख से कम का बिजनेस में डिटेल्स है, टोटल एसेट टोटल इनकम 50 लाख या उससे कम है, तो ऐसी परिस्थिति में सर उस असेसी को केवल अपने बिजनेस के प्रॉफिट्स और बिजनेस से रिलेटेड ही बैलेंस शीट बतानी है, यानी उस व्यक्ति को अपनी पर्सनल एसेट की डिटेल भारत सरकार को नहीं देनी। अब एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन है sir, whether other assessee should also prepare balance sheet and profit and loss account. मान लीजिए आप एक ऐसे पर्सन हैं जो सैलरीड पेड है सर, जिसकी से फॉर एग्जांपल 15 लाख की सैलरी इनकम है और कोई सोर्स ऑफ इनकम सब्सटेंशियल नहीं है, क्या आपको भी अपना balance sheet profit and loss account बनाना चाहिए? मेरा सजेशन है सर, क्योंकि आप किसी सीए की सर्विसेज यूज कर रहे हैं अपनी रिटर्न भरने के लिए, तो why not You annually prepare your balance sheet and profit and loss account because that will be helpful to you. हालांकि वो profit and loss account balance sheet आपको रिटर्न में नहीं बताना दोस्तों, लेकिन it will be helpful to you to show the source of income over a period of time कि मैंने कैसे अपनी संपत्तियां एक्युमुलेट की। सर अगर आप एनुअली ये डेटा अपने सीए के साथ मिलकर तैयार कर सकते हैं तो this is going to be a fruitful exercise to you in the future. तो मेरा ये सजेशन रहेगा सर ऐसे असेसीज को भी जो बिजनेसमैन नहीं है, क्यों ना वो भी एनुअली अपना एक इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, मैं उसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तो नहीं बोलूंगा, लेकिन उसी के समतुल्य एक स्टेटमेंट है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और बैलेंस शीट अगर बनाया जा सके तो that will be a good thing. तो दोस्तों आशा करता हूं ये टॉपिक आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा। यदि आपके कोई प्रश्न हो तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने की जरूर कोशिश करूंगा। मेरे साथ रहने के लिए, मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।